देश की प्रसिद्ध संत उत्तम स्वामी महराज ने लव जेहाद के मामले में सरकार से मृत्यु दंड देने की मांग की है संत उत्तम स्वामी आज खरगोन में एक धार्मिक आयजन में माध्मिक सिक्षा मंडल के पुर्व वाइस चैर्मेन भागिरत कुम्रावत के बुलावे पर पहुचे थे इस दोरन मीडिया से चर्चा करते वे संत उत्तम स्वामी का कहना था कि सरकार को लव जेहाद के मामले में सिधे मृत्यु दंड देना चाहिए चर्चा के दोरन स्वामी का मानना था कि सनातन धर्म बहस का विशय नहीं है सनातन धर्म का अकबर से लेकर अंग्रेजों के जमाने में भी था अब समय आ गया है कि लोग जिहाद को लेकर सरकार को कठोर दंड देना चाहिए हमारा खाकर हमारे देश का पतन कर रहे हैं इधर फिल्म केरिला स्टोरी पर पुछे सवाल पर संत उत्तम स्वामे का माना था कि एक नहीं हर जीले में केरिला स्टोरी जैसे स्टोरी मिलेगी आतताई लोगों को कठोर दंड मिलना चाहिए बीरो रिपोर्ट खरकाउद अकबरस लेकर अंगरेज तक सनातन धर्मों को मिटाने के लिए बहुत प्रेत्नम है लेकिन भारत देश ऐसी जड मझबुत है आज तकूस Sonatan धर्म की जड ना कोई पाप आया ना कोई सनातन धर्म की जड पकड़ पाया ना पकड़ कुछ एक लोग हैं इनको तो सरकार को इनके उपर नजर रखकर जितना दंड और कडे सिक कडई इन्पो exagger AT भॉह सकता जाए ना चाहिए सरकार से बहुत नभीधन परता हूं इस तरह कि हमारे देशंए रहेकर हमारे लोगों के साथ तो यह तो किसी माफि के लायक नहीं है इनको दमृत्यु दंड देना चाहिए इसे लोगों को तो बिना कुछ स्वचे बहुत जादा चिंतन करने के बजा मृत्यु दंड मिलना चाहिए करला सैंसे परdeckने बिल्कोल कई बार मैंने वह देखा नहीं है लेकिन फर स्वचे धार जैसे एक एक नहीं और इसे हरेकत जिले में इस तरह की क्यों श्टोम् dep मिलेगी के नशीनicate मैं किसी प्रचाए में यह जो भी आतता ही लोग है यह उन्होंने जिस तरह से शडंत रखी है मुझे लगता ही एक मापी लायक नहीं उनको दंड मिलना चाहिए हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना बुले